दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का ओनली Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily Current Affairs quiz में आज हम देखेंगे 16 मई की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily Current Affairs quiz में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में किसने तीसवीं सुल्तान अजला, अजलान शाह ट्रॉफी जीती है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। भारतीय वायुसेना ने कहां पर एयर ड्रॉप स्वदेशी मोबाइल हॉस्पिटल भीष्म क्यूब का परीक्षण किया है? पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आगरा में, यानी कि B is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, किसने अपने आ, पहले चीफ एआई ऑफिसर के रूप में डेविस साल्वाजिनी को नियुक्त किया है? सही आंसर रहेगा दोस्तों नासा ने, यानी कि C is the right answer. Question number three है, बांग्लादेश ने टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए किसे टीम का कप्तान बनाया है? नजमुल हुसैन शांतो को, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस दिन को विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में घोषित किया है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा दोस्तों 25 मई को, यानी कि D is the right answer. Question number five है, आईपीएल 2024 के प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करने वाली दूसरी टीम कौन सी है? राजस्थान रॉयल्स, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर पीडीएफ ले सकते हैं। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की पीडीएफ है। इसके अंदर आपको सारे के सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप पीडीएफ डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। <clears throat> छठा क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ का पहला 15 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर, सोलर प्लांट कहाँ स्थापित किया जाएगा?
क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर रहेगा दुर्ग में, यानी कि A is the right answer. सातवां क्वेश्चन है, भारत की किन रचनाओं को यूनेस्को के memory of the world Asia Pacific regional register में शामिल किया गया है? रामचरितमानस को, पंचतंत्र को, शैल्य लोक लो, लोकन को, यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ पर सही आंसर रहेगा। ठीक है, सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। हाल ही में किस देश के माउंट ईबू ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ? क्वेश्चन नंबर एट का सही उत्तर रहेगा दोस्तों इंडोनेशिया में, यानी कि A is the right answer. Question number nine है, अप्रैल माह की female play player of the month Hayley Matthews किस देश से संबंधित है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों वेस्ट इंडीज से, यानी कि B is the right answer. Question number दस है, हाल ही में रस्किन बॉन्ड को साहित्य अकेडमी फेलोशिप प्रदान की गई है। रस्किन बॉन्ड किस भाषा के लेखक हैं? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करते चलिए, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में। सुबह साढ़े छः बजे ये video only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों अंग्रेजी भाषा के, यानी कि A is the right answer. ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में आईटीएफ के जूनियर थर्टी टूर्नामेंट का शुभारंभ कहाँ हुआ है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर रहेगा दोस्तों लखनऊ में, यानी कि B is the right answer. Question number twelve है, हाल ही में विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? क्वेश्चन नंबर बारह का सही उत्तर रहेगा रोटरडैम, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में किस देश में सुअर की किडनी लगवाने वाले पहले व्यक्ति का निधन हुआ है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों अमेरिका, यानी कि C is the right answer.
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में कौन भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा पी शामन निखिल, यानी कि right answer is B. Question number fifteen है, हाल ही में टीसीएस ने कहा मानव केंद्रित एआई उत्कृष्टता केंद्र लॉन्च किया है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही उत्तर क्या रहेगा? पेरिस में, यानी कि C is the right answer. Question number sixteen है, हाल ही में किसने चंद्रमा पर पहला रेलवे सिस्टम बनाया जाने की योजना का अनावरण किया है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही उत्तर रहेगा नासा ने, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट एआई किस देश में चार अरब यूरो निवेश करेगा? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा फ्रांस देश में, यानी कि A is the right answer. Question number eighteen है, हाल ही में गोला फेंक स्पर्धा में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाने वाली एकमात्र खिलाड़ी कौन बनी है? क्वेश्चन नंबर एटीन का सही आंसर रहेगा आभा खटुआ, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में रोजर कार्मन का निधन हुआ है, वे कौन थे? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा फिल्म निर्माता थे, यानी कि B is the right answer. Question number बीस है, हाल ही में फाइनेंशियल ईयर 2024 में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है? क्वेश्चन नंबर बीस का सही उत्तर रहेगा चीन, यानी कि C is the right answer. प्यारे दोस्तों, 20 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। और आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री, ओ सॉरी, उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी का निधन हुआ हो गया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बताऊंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, सबसे अधिक समय तक जीवित रहने वाला जीव कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए।
पाँच सेकंड का समय मिलता है दोस्तों। राइट आंसर रहेगा दोस्तों कछुआ, यानी कि C is the right answer. और कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को सर्वाधिक बार फतेह करने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो सही आंसर रहेगा दोस्तों बी, कामी रीता सेरप्पा ने। ठीक है, अब देखिए अगर आप लोगों ने ओनली Top Study ऐप नहीं डाउनलोड किया तो डाउनलोड करिए और फाइव स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा। और प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक मास्टर पीडीएफ नहीं ली है तो एक सौ सत्तर रुपये की पीडीएफ है, जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप पीडीएफ डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको पसंद आए तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।